नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम विजय और आपका स्वागत है मेरे चैनल Seller Study में। तो दोस्तों आज की वीडियो में आपको Flipkart की ग्रोथ के बारे में बताने वाला हूं और साथ ही किस तरीके से आपको अपने Flipkart के ऑर्डर्स को बढ़ाना है उसके लिए मैं आपके लिए छह Tricks&Tips लाया हूं और आपको उसको अप्लाई कर लेंगे तो आपके जो ऑर्डर्स है वो डेफिनेटली बढ़ जाएंगे। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं हमारे जो Tricks हैं। सो जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा छः Tricks&Tips और इसको आपको अप्लाई करना पड़ेगा थर्टी डेज तक, ताकि जब भी आपके जो इंप्रूव ऑर्डर्स की ग्रोथ आपको नज़र में आएगी। और इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, साथ ही इसको नोटपैड पे लिख सकते हैं। सो जैसे आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे, नोटपैड पे लिख लेंगे, उतना ही आपके लिए सक्षम नहीं है, आपको इसको समझना भी पड़ेगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं न्यू लिस्टिंग के बारे में। जैसे कि मैंने लिखा है Daily New Listing अपलोड। तो Daily New Listing अपलोड क्या है, आपको यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इन्वेंट्री अपनी बढ़ानी है। जैसे कि यहाँ पे आपको माई लिस्टिंग दिख रही होगी, यहाँ पे आपको डेली अपने अच्छे से ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रोडक्ट को लिस्ट करना पड़ेगा। और सभी को पता है कि यहाँ पे एड लिस्टिंग कैसे करते हैं। एड न्यू लिस्टिंग में आपको अपने नए नए प्रोडक्ट को ऐड करना है और जैसे आप ऐड करेंगे तो आपको जो ऑर्डर्स की ग्रोथ है वो खुद ब खुद बढ़ जाएगी, क्योंकि जितना ज़्यादा हमारे पास सामान होगा उतना ज़्यादा कस्टमर को विजिबल होगा और उससे ही हमारे ऑर्डर्स जो है वो इंक्रीज़ होते हैं। तो सभी को पता है कि जितना ज़्यादा दुकान के अंदर सामान होता है उतना ही ज़्यादा लोगों को दिखता है और तभी लोग आपके पास ज़रूर आते हैं। सो मैं आपको जो बता रहा हूँ वो काफ़ी अच्छा तरीका है। अगर ज़्यादा से ज़्यादा आप लिस्टिंग करोगे, अगर आपके पास ज़्यादा इन्वेंट्री नहीं है, आपके पास ज़्यादा प्रोडक्ट नहीं है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप वही सेम प्रोडक्ट का कॉम्बो बनाओ और कॉम्बो की लिस्टिंग कर दो। सो जैसे कि मेरा ये यूट्यूब चैनल है और यहाँ पे आप Seller Study लिखोगे, सर्च करोगे तो ये मेरा Seller Study का यहाँ पे स्टेटस आ जाएगा। और यहाँ पे जैसे ही मेरा आपको चैनल दिखेगा तो यहाँ पे आपको मेरी काफ़ी सारी ई कॉमर्स रिलेटेड वीडियोस दिख जाएगी। सो यहाँ पे मैंने लिस्टिंग के बारे में बात की हुई है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने Flipkart की लिस्टिंग के बारे में बात की है, बल्क लिस्टिंग के बारे में, अगर आपको बल्क लिस्टिंग सीखनी है तो। और साथ ही यहाँ पे मैंने सिंगल लिस्टिंग के बारे में बताया, ये मैंने परफेक्ट वे में बताया। अगर आपने इसको सच्चे से समझ लिया तो आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपको Flipkart की लिस्टिंग करनी है परफेक्ट तरीके से। सो आप इसको अच्छे से देखें और समझ जाएं किस तरीके से आपको परफेक्ट लिस्टिंग करनी है, तो आप भी अपने अच्छे से परफेक्ट लिस्टिंग करें और अपने ऑर्डर्स की ग्रोथ को बढ़ाएं। सो हम चलते हैं अब सेकंड टॉपिक। जैसे कि आपने यहाँ पे देख लिया, हमारा जो सेकंड टॉपिक है all listing to move express. तो सभी को पता है कि जो हमारी जो लिस्टिंग्स होती है उसमें जो भी हमारे को ऑर्डर्स आते हैं उसका हमें एसएलए मिलता है दो दिन का। बट मैं चाहता हूँ आपको जो भी ऑर्डर्स आए वो आप कल के कल के में डिस्पैच करें। जो भी आपके यहाँ पे ऑर्डर्स में आते हैं एक्टिव ऑर्डर्स में, तो आपको क्या होता है एक्सप्रेस में ऑर्डर आने चाहिए। बट आपको क्या आता है एसएलए आ जाता है, जो कि आपको आज ऑर्डर रिसीव हुआ है आपको दो दिन बाद भेजें। बट मैं चाहता हूँ कि आप जितने भी आपके यहाँ पे लिस्टिंग्स हैं तो आप पहले माई लिस्टिंग में जाएँ, जितनी भी आपकी ऑल लिस्टिंग है, चाहे आपकी दस हो, पचास हो, सौ हो, पाँच सौ हो, हज़ार हो, तो सबसे पहले आपको वहाँ पे लिस्टिंग पे खोल लेना है और यहाँ पे आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पे आपको दिखेगा एडिट लिस्टिंग, तो आपको एडिट लिस्टिंग पे क्लिक करना है। और एडिट लिस्टिंग पे जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक्टिव नजर आएगा। यहाँ से आप थोड़ा सा ड्रॉप डाउन में थोड़ा सा नीचे आएंगे और यहाँ पे आपको दिखेगा प्रोक्योरमेंट टाइप। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे एक्सप्रेस किया हुआ है, मैंने काफ़ी सारे प्रोडक्ट अपने सारे एक्सप्रेस किए हुए हैं ऑल। तो जहाँ पे आपका इन स्टॉक होएगा वहाँ पे आप इसको एक्सप्रेस करके इसको कर देंगे सबमिट। तो ऐसे आपको अपने जितने भी आपकी ऑल लिस्टिंग है उन सभी का आप एक्सप्रेस कर दें, ताकि जो अभी आपके जो प्रोडक्ट्स हैं वो एक्सप्रेस में शो हो और ज़्यादा से ज़्यादा आपकी जो प्रोडक्ट की विजिबिलिटी है वो बढ़ जाए।
जिससे क्या है ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को दिखेगा और वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके प्रोडक्ट को खरीद पाएंगे। तो सबसे पहले आपको ये काम करना है, अपने जितनी भी आपकी लिस्टिंग्स है उन सभी को आप एक्सप्रेस कर दें और साथ ही अपना जो स्टॉक है वो यहाँ से अपडेट कर लें। स्टॉक अगर आपको यहाँ से अपडेट करने का ऑप्शन नहीं आता तो आप दोबारा यहाँ पे एडिट जा सकते हैं और जैसे आप एडिट पे क्लिक करेंगे तो सेम जैसे यहाँ पे आपने एक्सप्रेस किया, थोड़ा सा आप नीचे आएंगे यहाँ से ड्रॉप डाउन में और यहीं पे नीचे आपको दिखेगा स्टॉक डालने का ऑप्शन आएगा आपको। तो जैसे कि यहाँ मैंने एक्सप्रेस किया था और उसमें हमारा जो एस एल ए आ रहा है वो टू आवर्स का आ रहा है, जबकि जब हम स्टॉक करते हैं यहाँ पे, जैसे मैं आपको दिखाया था यहाँ पे जैसे आप इन स्टॉक करेंगे तो आपका यहाँ पे जो आएगा ना वो टू डेज़ का आता है। तो मैं चाहता हूँ, देखो यहाँ पे आप देख सकते हैं टू डेज़, तो मैं चाहता हूँ आप जो है यहाँ पे इसको एक्सप्रेस करें और अगर आप इसको एक्सप्रेस करेंगे तो Flipkart के पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगी और जो भी आपको ऑर्डर रिसीव होगा वो विद इन आपको नेक्स्ट डे डिस्पैच करना होगा। और साथ ही यहाँ से आप अपना स्टॉक भी बढ़ा सकते हैं, दो सौ है, बीस है, पचास है, सौ है, आप अपना अच्छे से स्टॉक बढ़ाएं और इसको यहाँ से कर दें सबमिट। सो इस तरीके से जब आप इसको सारा सबमिट कर देंगे तो आपकी जो है Flipkart के पास नोटिफिकेशन जाएगी, जिससे कि आपका जो है वो पोर्टल आपका रिव्यू होगा, जो भी आपका ये पोर्टल है, और उस पर जो आपकी ग्रोथ है, जो कि आपकी प्रोडक्ट की विजिबिलिटी है, वो डे बाई डे इंक्रीज होती जाएगी। और इसको आपको अप्लाई करना पड़ेगा डेली। और आपको जो भी है अपने सारी लिस्टिंग को, जो भी आप न्यू लिस्टिंग भी करोगे ना, उसको भी एक्सप्रेस में करना, मतलब पहले आप इन स्टॉक करना, जैसी वो एक्टिव हो जाएगी उसको फिर एक्सप्रेस कर देना। और ये आपको जब भी आप डेली न्यू लिस्टिंग करेंगे और डेली न्यू लिस्टिंग करते समय आप इन स्टॉक करेंगे, देन बाद में उसको आप एक्सप्रेस करेंगे, जिससे क्या है जो भी आपकी नोटिफिकेशन है वो Flipkart के पास पहुंचेगी और आपकी जो प्रोडक्ट की विजिबिलिटी है वो डे बाई डे इंक्रीज होती जाएगी, जिससे कि आपकी ऑर्डर्स की ग्रोथ है वो डबल ट्रिपल हो जाएगी। तो हम चलते हैं अब अपने थर्ड टॉपिक पे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा थर्ड टॉपिक क्या है, Flipkart Promotion। तो Flipkart Promotion क्या है, काफ़ी सारे लोगों को तो यही नहीं पता। तो यहाँ पे आपको ग्रोथ पे आना है और यहाँ पे आपको दिखेगा Flipkart Promotion। तो यहाँ पे आपको Flipkart के प्रमोशन पे आना है और जैसे यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे आपको काफ़ी सारे प्रमोशन दिखाई देते हैं, जो कि यहाँ पे आपको रिकमेंड भी करता है। और साथ ही यहाँ पे आपको ऑल ऑफर दिखाई देंगे, ऑल लाइव ऑफर, और साथ ही आपको यहाँ पे ऑप्ट इन और ऑप्ट आउट। ऑप्ट आउट वो होते हैं जो कि आपके एक्सपायर हो चुके होते हैं, ऑप्ट इन वो होते हैं जो कि आपके अपकमिंग में होते हैं या ऑन गोइंग में होते हैं, जो आपके पास आने वाले हैं, जो कि यहाँ पे आपको शो होते हैं। पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट होता है, टेन परसेंट का होता है, फाइव परसेंट का होता है, पाँच परसेंट का। तो इस तरीके से आप डिस्काउंट दे सकते हैं। तो ये अगर आपको नहीं पता कि इस तरीके से आपको डिस्काउंट देना है तो इसके लिए मैं आपके लिए एक वीडियो बना दूँ, अगर आप मेरे को कमेंट करेंगे कि प्रमोशन कैसे लगाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको समझा देता हूँ कि ये प्रमोशन होता क्या है। तो जैसे कि पहले हम माई लिस्टिंग में चलते हैं और माई लिस्टिंग में सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा यूजेबल प्राइस, आपका लिस्टिंग प्राइस और फाइनल प्राइस क्या होता है। सबसे पहले आपको ये समझना पड़ेगा। सो जैसे कि मैंने यहाँ पे अप्लाई कर दिया, मैं आपको यहाँ पे सबसे पहले एक लिस्टिंग दिखाना चाहता हूँ। सो जैसे कि आप ये लिस्टिंग देख सकते हैं हमारी, और यहाँ पे हमारा जो लिस्टिंग प्राइस है, यानी आप जो भी प्रोडक्ट की लिस्टिंग करते हैं उसमें आप क्या प्राइस डालते हैं। सो यहाँ पे जैसे कि मैंने दो सौ नौ रुपये प्राइस डाला हुआ है, और इससे पहले जब मैंने इसकी लिस्टिंग करी थी तो मैंने इसका जो प्राइस डाला था वो थ्री फोर्टी नाइन डाला था। तो जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा जो यूजुअल प्राइस है वो थ्री फोर्टी नाइन का है।
और जैसे कि हमारा थर्टी डेज़ का यूजुअल प्राइस सेट होता है, तो जैसे कि मैंने थर्टी डेज़ के लिए इसको थ्री फोर्टी नाइन प्राइस डाला हुआ था, जिससे कि मेरा प्राइस जो सेट हो गया वो थ्री फोर्टी नाइन पे हो गया है। बट जो मेरा फाइनल प्राइस है वो दो सौ नौ का दिखा रहा है। फाइनल प्राइस दो सौ नौ का इसलिए दिखा रहा है क्योंकि हमारा जो लिस्टिंग प्राइस है वो अभी दो सौ नौ का दिखा रहा है, क्योंकि हमने इस पर कोई प्रमोशन नहीं लगा रखी और हमारी जो प्रमोशन लगती है वो यूजुअल प्राइस से लगती है। तो जैसे कि अगर हमारा यूजुअल प्राइस पर अगर हमारी कोई प्रमोशन लगी होगी तो प्रमोशन से यहाँ पे यूजुअल प्राइस से फाइनल डिस्काउंट आएगा, और अदरवाइज अगर हमने कोई प्रमोशन नहीं लगा रखी तो हमारा जो लिस्टिंग प्राइस है उससे ही हमारा जो है फाइनल प्राइस आएगा। तो जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ अभी, ये आप देख सकते हैं हमारा फाइनल प्राइस दो सौ नौ था। सो मैं अब आपको दिखाता हूँ जो हमने प्रमोशन लगा रखी उसका कैसे आपको डिफाइन करना है। सो फ्रेंड, जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा ये वाला प्रोडक्ट है और यहाँ पे मेरा जो लिस्टिंग प्राइस है वो तीन सौ उन्नीस है, और साथ ही मेरा जो यूजुअल प्राइस जो सेट हो रखा है, जो मैंने पहले डाला हुआ था थर्टी डेज़ में, तो मेरा दो सौ अट्ठारह का सेट हो रखा है। और जो कि मैंने यहाँ पे प्रमोशन लगवाया है फाइव परसेंट का, तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पे फाइनल प्राइस वन नाइन नाइन का है। सो यहाँ पे जो मैंने डिस्काउंट लगा रहा है वो दो सौ अट्ठारह के ऊपर है, जो कि मेरा फाइव परसेंट का डिस्काउंट है, इसलिए हमारे जो कस्टमर को शो होगा वो वन नाइन नाइन का होगा। सो इस तरीके से आपको प्रमोशन लगानी है, और अगर आपको प्रमोशन लगानी नहीं आती तो आप मेरे को कमेंट कर देना, तो मैं आपको बता दूँ किस तरीके से आपको प्रमोशन लगानी है और मैं आपको पूरा प्रमोशन के बारे में समझा दूंगा। सो हम चलते हैं अपने फोर्थ टॉपिक पे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा फोर्थ टॉपिक है no dispatch breaches and no seller cancellation. तो जैसे कि फ्रेंड्स आप सभी समझते हैं, जो भी आपको यहाँ पे ऑर्डर्स आए होते हैं, सो आपको सबसे पहले यहाँ पे टाइमली अपने ऑर्डर्स को निकाल लेना है। और जैसे आप अपने टाइमली अपने ऑर्डर्स को निकाल लेते हैं तो आपको कोई एस एल ए ब्रीचेस नहीं लगेगा। तो जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, हमारी जो टाइमिंग होती है वो सभी की अलग अलग होती है Flipkart पे। जैसे कि मेरी टाइमिंग है दो से चार, तो किसी किसी की होती है बारह से एक, किसी किसी की होती है एक सौ तीन, किसी किसी की होती है दो से चार, किसी किसी की होती है चार से छः। तो इस तरीके से टाइमिंग होती है। और आपके जो ऑर्डर्स आते हैं वो आपके दो बजे से पहले पहले, जैसे कि मेरा दो से चार है तो मुझे दो बजे से पहले पहले अपने ऑर्डर्स को निकाल लेना है। तो इस तरीके से आपके जो ऑर्डर्स, जैसे एक से तीन का अगर आपका टाइम है तो आपको एक बजे से पहले पहले अपने ऑर्डर्स को निकाल लेना है। अगर आप अपने टाइमली अपने ऑर्डर्स को निकाल लेते हैं तो आपका जो एस एल ए ब्रीच है वो कभी नहीं लगेगा, आपको डिस्पैच ब्रीचेस नहीं लगेंगे, जिससे कि आपको कोई भी इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। और साथ ही आपको कोई भी अपने ऑर्डर्स को सेलर कैंसिलेशन नहीं करना, यानी खुद से कैंसिल नहीं करना। अगर आप अपने डिस्पैच ब्रीचेस करते हैं और सेलर कैंसिलेशन करना है तो इससे आपका जो से अपना पोर्टल है उस पर काफ़ी मैट्रिक पड़ता है, काफ़ी इंपैक्ट पड़ता है, जिससे कि आपकी जो प्रोडक्ट की विजिबिलिटी है वो गिर जाती है और जिस प्रोडक्ट को आपने अभी सेलर कैंसिलेशन किया है वो आपका प्रोडक्ट ब्लॉक हो जाता है। और साथ ही जिस पे आप ब्रीचेस करते हैं वो वाली लिस्टिंग आपकी ब्लॉक होनी स्टार्ट हो जाती है। तो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप बिल्कुल भी अपने कोई भी प्रोडक्ट को ना डिस्पैच ब्रीचेस करें और ना ही अपना सेलर कैंसिलेशन करें। अगर आप ऐसा नहीं करते तो आपकी जो विजिबिलिटी है वो डे बाय डे हाई होती जाएगी और आपकी विजिबिलिटी बढ़ती जाएगी, जिससे जो आपके ऑर्डर्स हैं वो डे बाय डे इंक्रीज होते जाएंगे, आपके ऑर्डर्स बढ़ते जाएंगे।
सो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा हमारी फोर टिप्स। तो अब आपको मैं फाइव टिप्स बताता हूँ जो कि हमारा Recommend Price by Flipkart. जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी ये फाइव टिप्स है। तो जैसे कि आपने कोई भी लिस्टिंग करी है और यहाँ से आप कैटलॉग्स में जाएंगे, सो आपने जो भी लिस्टिंग करी है उसको आप Flipkart ना खुद ब खुद आपको रिकमेंड करता है प्राइस अपडेट करने के लिए। तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैंने प्राइस के ऑप्शन पे क्लिक किया है और यहाँ पे हमारे को Flipkart सजेस्ट कर दे कि आपको उस प्रोडक्ट का क्या क्या प्राइस रखना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे को यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट्स के प्राइस सजेस्ट किए हैं Flipkart ने और यहाँ पे आप देख सकते हैं रिकमेंड प्राइस। सो जैसे कि मेरा जो लिस्टिंग प्राइस है 179 है, बट जो मेरे को रिकमेंड Flipkart कर रहा है वो 161 कर रहा है, जिससे कि हमारा जो इंक्रीज कन्वर्जन यानी हमारे जो प्राइस की जो स्ट्रेटेजी है वो ऑर्डर्स की ग्रोथ वो खुद ब खुद बढ़ जाएगी, जो कि Flipkart हमारे को रिकमेंड कर रहा है, और जिससे कि हमारी जो सेटलमेंट वैल्यू वो यहाँ पे आपको दिख रही होगी। तो अगर आपको सेटलमेंट वैल्यू अच्छी दिख रही है, अगर आपने अपना कैलकुलेशन अपना अच्छा बिठाया हुआ है और आपको पता है अपने 30 40 50 के मार्जिन पे काम कर रहे हो, 100 के मार्जिन पे काम कर रहे हो, तो अगर आपको लगता है कि आपको ये जो रिकमेंड किया गया है ये प्राइस बेस्ट है तो आप इसको यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज यहाँ से आप खुद ब खुद इसके कुछ 5-10 रुपये आप खुद से खुद चेंज कर सकते हैं। सो इस तरीके से आपको Flipkart जो है रिकमेंड करते हैं। तो मैं तो कहूँगा कि आपको कुछ ना मतलब अगर आपको यहाँ पे 10 प्रोडक्ट किए हैं Flipkart ने तो कम से कम 5 आप प्रोडक्ट को अप्लाई कर लें और विद इन आप ज़्यादा नहीं आप उसको एक हफ्ते तक चला लें। एक हफ्ते के बाद अपने प्रोडक्ट्स को दोबारा से उसके 5-10 रुपये फिर बढ़ा लेना, जिससे कि जो आपके जो प्रोडक्ट की जो विजिबिलिटी है वो खुद ब खुद बढ़ जाएगी। और जैसे कि आप देख सकते हैं, जैसे कि आप Flipkart आपको जो दे रहा है यहाँ पे रिकमेंड, तो वो काफ़ी सोच समझ के दे रहा है। अगर आपने इसको अप्लाई कर लिया तो Flipkart की वजह से आपके जो ऑर्डर्स हैं ना वो डे बाई डे इतने इंक्रीज हो जाएंगे कि आप संभाल नहीं पाओगे। तो मैं कहना चाहूँगा कि आपको एक हफ्ते तक तो इसको अप्लाई करते रहना चाहिए और जैसे ही आपका एक हफ्ते हो जाए तो आप इसको 5-10 रुपये या 20 रुपये आप अपने बढ़ा लें, जिससे कि आपको कोई लॉस ना हो। तो उम्मीद है आपको समझ में आ गया होगा हमारी 5 टिप्स की किस तरीके से आपको अपने ऑर्डर्स को बढ़ा लेना है और जिससे जिससे कि आप अपने प्राइस रिकमेंड को एक्सेप्ट कर लें। सो अब हम चलते हैं अपने 6 टॉपिक पे। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे keywords and images. Keywords and images क्या होता है तो मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ। जैसे कि मैंने आपको बताया यहाँ पे मैंने जो आपको परफेक्ट लिस्टिंग बताई है यहाँ पे प्रोडक्ट लिस्टिंग एंड यहाँ पे बल्क लिस्टिंग। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने आपको बताया हुआ है बल्क लिस्टिंग के बारे में और प्रोडक्ट लिस्टिंग के बारे में। तो इसमें आप समझ लेंगे कि मैंने आपको सर्च कीवर्ड के बारे में बताया। जो भी आप लिस्टिंग करते हैं तो आपको ही पता होगा सर्च कीवर्ड्स कितने मेन होते हैं हमारे लिस्टिंग में। तो जैसे कि मैंने यहाँ पे एक लिस्टिंग खोली हुई है और यहाँ पे हमारा टाइटल है, तो आप जो अपने टाइटल्स के अंदर भी अच्छा सा सर्च कीवर्ड डाल सकते हैं और जितना फुलफिल हो आप अपने प्रोडक्ट की जो भी सारी चीज़ें आपको रिकमेंड करता है वो सारी चीज़ें भरे, लाइक जैसे साइज़ हो गए, आपके यहाँ पे टाइटल हो गया, और जितना भी आपसे प्रोडक्ट के बारे में पूछा जा रहा है जैसे प्रोडक्ट डिटेल वगैरह जो होती है वो सारी चीज़ें फुलफिल कर लें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मोर इन्फॉर्मेशन। सो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे जितनी भी सारी मोर इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे आप फुलफिल कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपनी सारी मोर इन्फॉर्मेशन भर लें। और लास्ट आपका जो है यहाँ पे images, तो आपकी जितनी भी images होनी चाहिए कम से कम आपको 4 images डालनी डालनी है, फ्रंट बैक और दोनों साइड है। तो आपको अपनी जितनी भी images है उसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट होना चाहिए।
जिससे कि जो भी प्रोडक्ट है वो आपका कस्टमर को काफ़ी हाई विजिबल होगा, जिससे कि जो आपके ऑर्डर आने के चांसेस काफ़ी हद तक बढ़ जाएंगे। तो आप अपने सर्च कीवर्ड अपनी लिस्टिंग में ज़्यादा से ज़्यादा भरें और साथ ही अपनी जो प्रोडक्ट की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी रखें images की, जिससे क्या है वो कस्टमर आपका ज़्यादा अट्रैक्ट होगा और आपसे जो प्रोडक्ट को है वो बाय करना स्टार्ट कर देगा। सो आप देख सकते हैं मैंने आपको सारे यहाँ पे सिक्स टॉपिक्स बता दिए हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं Daily New Listing करनी है आपको और अपनी जितनी भी लिस्टिंग है उसको मूव कर देना एक्सप्रेस में, और आपको Flipkart Promotion लगानी है। और अगर आपको Flipkart Promotion नहीं लगानी तो आप मेरे को बिल्कुल कमेंट कर देना, तो मैं आपको बता दूं किस तरीके से आपको Flipkart Promotion लगानी है। और साथ ही आपको फोर टॉपिक बता दिया, आपको एस एल ए ब्रीच नहीं करने और अपना कोई Seller Cancellation नहीं करना। और आपका फाइव टॉपिक है, आपको प्राइस रिकमेंड करते रहना चाहिए जो भी आपको Flipkart सजेस्ट करता है। और लास्ट टॉपिक है हमारा सिक्स, जो कि Keywords and images है। तो आपको अपनी जो इमेज की हाई क्वालिटी रखनी है, हाई, जिससे कि जो है प्रोडक्ट पे आपका कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट हो और अपने सर्च कीवर्ड को ज़्यादा से ज़्यादा डालना है। सो मैंने आपको ये सारी Tricks बता दी हैं और आप इसको विद इन थर्टी डेज तक अप्लाई करना, जिससे कि जो आपकी ऑर्डर्स की ग्रोथ है वो खुद ब खुद बढ़ जाएगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। सो यहीं मैं वीडियो एंड करता हूँ और मिलते हैं नए फ्रेश टॉपिक के साथ नई वीडियो में। तो जय हिंद, वंदे मातरम।